मेरे दोस्तों, अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या फिर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो, कोई भी कोर्स कर रहे हो, सिर्फ आपको कॉलेज गोइंग स्टूडेंट होना चाहिए, या फिर आप रिसर्च परस्यू कर रहे हो या फिर आप पीएचडी कर रहे हो, कोई भी चीज़ कंटिन्यूसली अगर आप कर रहे हैं और कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है किसी भी तरीके से, तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी निकल के ये आई है कि आप चाहें तो गवर्नमेंट के साथ आप INTERNSHIP कर सकते हैं। मींस गवर्नमेंट ऑफिसेस में जाके आप INTERNSHIP कर सकते हैं। और गवर्नमेंट ऑफिस में किस तरीके से काम होता है, वहाँ पे किस तरीके से चीज़ों को किया जाता है, किसी प्रोजेक्ट को कैसे हैंडल किया जाता है, तो GovernmentInternship के जरिए से गवर्नमेंट आपको ये सिखाना चाहती है कि गवर्नमेंट ऑफिस में किस तरीके से काम होता है, ताकि आप गवर्नमेंट ऑफिस में सीखें और फिर किसी प्राइवेट में अगर आप जाके जॉब करना चाहते हैं तो आप वहां पे जाके जॉब कर सकते हैं। मींस गवर्नमेंट ये चाहती है कि आपके कॉलेज में होते हुए आप किसी काम को करने के योग्य हो जाएं, किसी काम को सीख लें कि किस तरीके से किसी काम को परफॉर्म किया जाता है। सिर्फ आपके पास डिग्री ना हो, आपके पास एबिलिटी भी हो किसी काम को करने के लिए। तो इसी पर्पस से GovernmentInternship लेके आती है। तो डेफिनेटली अगर आप कॉलेज में हैं तो आपको INTERNSHIP जरूर से जरूर अप्लाई करना चाहिए ताकि आप गवर्नमेंट ऑफिस में जाके इन कामों को सीख सकें। ठीक है, तो ये INTERNSHIP जो अभी निकल के आई है, ये हर मंथ निकल के आती है, एक तारीख से लेके दस तारीख के बीच में हर मंथ ओपन रहती है। जब आपको फुर्सत मिलती है, टाइम मिलता है और आपको लगता है कि आपके पास अब कॉलेज का ऑफ चल रहा है, तो आप इस INTERNSHIP को अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप जब आपके कॉलेज का ऑफ रहेगा उस ड्यूरेशन में आप अप्लाई करेंगे तो डेफिनेटली कॉलेज भी आपका साथ में हो जाएगा और ये ऑफिस में जाके आप INTERNSHIP भी कर लेंगे। और डेफिनेटली INTERNSHIP करेंगे तो आपका बहुत सारा फायदा होगा, बहुत सारी चीज़ों को सीख जाएंगे, आपका जो सर्कल है वो भी अच्छे लोगों के साथ बन जाएगा कि बहुत सारे लोगों से वहाँ पे जान पहचान भी हो जाएगी आपकी। तो डेफिनेटली आपको एक पता चलेगा कि वर्किंग कल्चर कैसा होता है, किस तरीके से आपको पूरा डे गुजरना होता है जब आप कहीं ऑफिस में जाके काम करते हैं। बिकॉज कॉलेज लाइफ डिफरेंट होती है और वर्किंग लाइफ कम्प्लीटली डिफरेंट हो, होती है। तो डेफिनेटली अभी से ही आपको थोड़ा-थोड़ा करके प्रैक्टिस होनी चाहिए इस बात के लिए। तो ये INTERNSHIP की बात करते हैं, ये INTERNSHIP निकल के आई है NITI Aayog के अंदर। NITI Aayog में बेसिकली पॉलिसीज बनती है कि इंडिया को किस तरीके से फर्दर आगे लेके जाना है, कि अगले पाँच सालों में हमें क्या करना है या दस सालों में हमें क्या करना है, इस तरीके की पॉलिसीज बनती है NITI Aayog के अंदर। तो ये एक ग्रुप होता है जिसमें सारे चीफ मिनिस्टर्स भी आते हैं, प्राइम मिनिस्टर भी होते हैं और सारे लोग होते हैं। यहाँ पे एक पॉलिसीज डिस्कशन होती है कि किस तरीके से कंट्री को आगे फर्दर डेवलपमेंट में लेके जाना है। तो इसी के अंदर आपको करने का मौका मिल सकता है INTERNSHIP। तो अगर आप चाहें, अगर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है तो डेफिनेटली आपको अप्लाई करना चाहिए। फॉर्म कैसे अप्लाई करना है देखते हैं। देखिए, मैं ऑफिशियल, अ, वेबसाइट पे हूँ NITI Aayog के, तो, अ, लिंक आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आना है, देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है NITI Aayog और नीचे लिखा हुआ है INTERNSHIP। और ये किस किस के लिए है मैंने आपको बता दिया। अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, कौन सा कोर्स कर रहे हैं फर्क नहीं पड़ता, अगर आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पे लिखा है लिंक 1 से लेके 10 तारीख के हर मंथ ओपन रहता है, आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं जब आपके पास फुर्सत होती है। मान लीजिए पहले किसी ने अप्लाई किया है तो स्टेटस पे क्लिक करके यहाँ पर उसे ट्रेस भी कर सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है, उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि नहीं, सारी डिटेल्स यहाँ से मिल जाएगी। और यहाँ से आप अप्लाई हेयर पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ी सी इनकी गाइडलाइंस देख लेते हैं। लास्ट में इन्होंने कुछ गाइडलाइंस दिया है तो मैं गाइडलाइंस पे क्लिक करके इनकी गाइडलाइन को पढ़ लेते हैं। ठीक है, ये रही इनकी गाइडलाइन, हालांकि बहुत पुरानी है, 2018 की है, तो वही गाइडलाइंस अभी तक चली हुई आ रही है। देखिए नीति आयोग में जब आप जाएंगे इसमें बहुत सारे डोमेन्स है। डोमेन्स मतलब एरिया ऑफ, किन किन एरियाज में आप INTERNSHIP को करना चाहते हैं, तो जिस एरिया में आपकी एजुकेशन होगी उसी एरिया में आप INTERNSHIP को कीजिएगा। ठीक है, और वही इन्होंने लिखा हुआ कि ये सेलेक्ट करना चाहते हैं, सेलेक्ट करके आप लोगों को, अ, बताना चाहते हैं कि किस तरीके से सारे काम को परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट काम है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं। सिंपल है, अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हैं तो आप एलिजिबल हैं, बट इसमें तीन कैटेगरी उन्होंने डिवाइड करी है। अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं अभी तो आपके ट्वेल्थ क्लास में 85% मार्क्स होने चाहिए, और अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो ट्वेल्थ क्लास में आपके 85% मार्क्स होने चाहिए और आप अपने सेकेंड ईयर में होना चाहिए। तो अगर आपके ट्वेल्थ क्लास में 85% मार्क्स हैं, आप सेकेंड ईयर में हैं या फिर थर्ड ईयर में हैं या फिर फोर्थ ईयर में है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी कैटेगरी इन्होंने बताई हुई है कि अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है और आप अभी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो अगर आप अभी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपको पोस्ट ग्रेजुएशन के सेकेंड सेम में होना होगा, मतलब फर्स्ट ईयर में होना होगा, और आपके ग्रे-, आपके ग्रेजुएशन में 70% मार्क्स होने चाहिए। So moral of the story ये है, अगर आप, आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, बट शर्त यह है कि आपके ग्रेजुएशन में 70% मार्क्स होने चाहिए। थर्ड स्टूडेंट वो आते हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों कंप्लीट कर रखा है, बट वो सोच रहे हैं कि उन्हें फर्दर स्टडीज करना है, कोई रिसर्च में जाना चाहता है, कोई पीएचडी करना चाहता है, तो ऐसे स्टूडेंट जिनका दोनों कंप्लीट है बट वो फर्दर कोई स्टडी करना चाहते हैं और जिनका रिजल्ट आ गया है तो भी वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। बट यही शर्त ये है कि आपका जो फाइनल रिजल्ट है उस दिन से लेके आज तक 6 महीने से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। ठीक है, सिंपल है, रिजल्ट से आज तक के बीच में 6 महीने से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये बात ध्यान में रख लीजिए। बस यही इस तरीके से इन्होंने ये दिया, हाँ, तीन तरीके के लोग अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, देखिए जो INTERNSHIP की पीरियड होती है वो 6 वीक से लेके 6 मंथ तक हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि आप किस डोमेन में जाएंगे। साथ में जब कंप्लीट कर दिया जाएगा, जब आप कंप्लीट कर लेंगे तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, अ, नीति आयोग की तरफ से कि आपने यहाँ पे INTERNSHIP करी हुई है। ठीक है, और ये लॉजिस्टिक सपोर्ट्स में आपको वो लोग वर्किंग प्लेस देंगे और इंटरनेट देंगे, लैपटॉप वैपटॉप आपको अपना खुद लेके जाना पड़ेगा। ठीक है, आपको अप्लाई करना ऑनलाइन है, कुछ ये टर्म एंड कंडीशंस इन्होंने बता दी है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा। और एक चीज़ और ध्यान में रख लीजिए कि अगर जैसे जिस महीने में भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उससे एक दो महीने पहले अप्लाई करें, ताकि आपको, अ, जिस मंथ में आप INTERNSHIP करना चाहते हैं उस मंथ में आपको INTERNSHIP मिल जाए। बिकॉज नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा अप्लाई करते हैं तो सिलेक्शन नहीं हो पाता है, तो आप इसीलिए थोड़ा पहले अप्लाई किया कीजिए, दो महीने पहले या तीन महीने पहले ऐसे कर सकते हैं। तो ये बात को ध्यान में रख लीजिए, ठीक है। आप ये, ये सारा चीज़ें हैं, तो आपको एरिया ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा जब आप फॉर्म को फिल करेंगे, वहाँ पे आपको बताना होगा कि किस एरिया में आप INTERNSHIP को करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पे लिखी हुई है, तो इसी बेस पे, और आपकी 75% अटेंडेंस वहाँ पे मेंटेन होनी चाहिए जब आप INTERNSHIP करेंगे, तब के लिए उन्होंने लिखा हुआ है, ठीक है। ये नॉर्मल सी टर्म एंड कंडीशंस है। अब आते हैं अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई हेयर पे आएंगे, देख लीजिए, अ, एक कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। पहले अप्लाई हेयर को ही देखते हैं। अप्लाई हेयर पे आएंगे, इस पे क्लिक करेंगे। जैसे अप्लाई हेयर पे क्लिक करेंगे तो आप इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इन्होंने इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं कि आपको अपना नाम अपने टेंथ क्लास के सर्टिफिकेट के हिसाब से लिखना है, सारी डिटेल्स बिल्कुल करेक्ट भरनी है, कुछ भी गलत नहीं भरना है। ये सारी चीज़ें लिख रखी है, अपना पिन कोड, अपने फादर मदर का नाम, अपना नाम, सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से आपको भरनी है ताकि कोई भी बाद में, अ, जो गलती ना हो। अगर हो गई तो आप करेक्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास में, अ, आर्ट्स लिया था या कॉमर्स लिया था या फिर साइंस लिया था, कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। Even medical and non medical both students can apply. इन्होंने यहाँ पे देख लीजिए, ये अलग-अलग डोमेन दे रखी है। तो आगे चलते हैं। जब आप आगे चले जाएंगे, ये नॉर्मल सी चीज़ें दे रखी है कि आपको सही तरीके से सारी डिटेल्स भरनी है। अब आते हैं फॉर्म के ऊपर। डायरेक्ट फॉर्म के ऊपर अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। देख लीजिए ये फॉर्म खुल के आ गया। प्लीज़ बहुत ध्यान से भरिए, अगर आपने एक छोटी सी भी गलती करी तो ये फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा। और बहुत लोगों का कमेंट आता है कि फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होता, आपने गलती करी है इसका मतलब। सो प्लीज़ ध्यानपूर्वक भरिए, तभी सही होगा ये, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे आपका नाम, first name, middle name, last name. मान लीजिए किसी का नाम है अमित कुमार, तो अमित उसका फर्स्ट नेम होगा, कुमार उसका लास्ट नेम होगा। तो अमित कुमार में मिडल नेम कुमार नहीं है, तो इस बात का ध्यान में रखिए, ठीक है। तो ऐसा ही करना है। तो अगर आपको किसी का तीन नाम है तो पहला नाम, दूसरा नाम, तीसरा नाम, ठीक है। आगे चलते हैं, उनके पिताजी का नाम, उनकी डेट ऑफ बर्थ, उनका एड्रेस और उनका कॉन्टैक्ट नंबर, उनकी ईमेल आईडी, ठीक है। ये, ये सारी चीज़ें आपको भरनी है। और यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन भरनी है, ट्वेल्थ क्लास से भरनी, पहले में ट्वेल्थ क्लास, फिर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, अगर पीएचडी करी है तो उसकी पीएचडी कौन से सब्जेक्ट से करी है, यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम, year of joining, year of completion, कौन से मंथ में आपने कंप्लीट किया है, आपका ये कंप्लीट हो गया है कि आप परस्यू कर रहे हैं, इसमें परसेंटेज भरनी है, परसेंटेज कितने परसेंटेज आपकी आई है, इस बात का ध्यान में रख लीजिए, ठीक है। आप कौन से मंथ में INTERNSHIP करना चाहते हैं, प्लीज आप यहाँ पे भर सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा एरिया ऑफ इंटरेस्ट। देखिए आप कौन से एरिया में, एरिया का मतलब समझिए किस फील्ड में आप INTERNSHIP करना है, इकोनॉमिक्स में, इंडस्ट्री में, देखिए कितनी सारी है। तो आप जिस एरिया में INTERNSHIP, जैसे सपोज करो कोई स्पोर्ट्स में है तो वो स्पोर्ट्स में INTERNSHIP कर सकता है, योगा में है तो कोई योगा में कर सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा वर्सटाइल है, आप जिस फील्ड में INTERNSHIP करना चाहते हो उस फील्ड में ये आपको INTERNSHIP दे सकते हैं, ठीक है। और जिस एरिया से आप भरेंगे वहाँ पे एरिया, उस जगह का नाम भरेंगे। उसके बाद आप प्रीव्यू करेंगे। प्रीव्यू का मतलब है अगर आपने सब कुछ सही भरा है तो प्रीव्यू हो जाएगा, अगर गलत भरा तो प्रीव्यू नहीं होगा। तो उसके बाद में प्रीव्यू करेंगे एंड उसके बाद सबमिट बटन आएगा, आप फाइनल सबमिट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पूरे अच्छे तरीके से इसको भरना है, किसी भी प्रकार की कोई भी आपको गलती नहीं करनी है, ठीक है। अगर फिर भी आपको इसको भरने में कोई भी तकलीफ आती है तो प्लीज़ आप मेरे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टा पे आ सकते हैं, या फिर कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, मुझे भेज दीजिए, हम आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये पूरी तरीके से INTERNSHIP है और बहुत अच्छी है, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है तो ये आपके लिए जरूर अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि अब छुट्टियों का टाइम आ गया है, तो आप इसे पूरा यूटिलाइज कीजिए और इसे INTERNSHIP में बदलिए। और लास्ट में आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, डेफिनेटली उसकी वैल्यू होगी, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।